नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Ayurveda Expert पर। दोस्तों, आज मैं आपको नवरात्रि की संपूर्ण पूजा विधि जो कि हम आसानी से घर पर कर सकते हैं, इसके बारे में बताने वाली हूँ। नवरात्रि में पूजा किस प्रकार की जाती है, नवरात्रि के पहले दिन हमें जवारे कैसे रखना है, अखंड ज्योत कैसे जलाना है, यह सब आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। सबसे पहले हमें चौक पूरना है। मेरे यहाँ जिस प्रकार से चौक पूरी जाती है मैं बना रही हूँ, आपके यहाँ जिस प्रकार से पूजी जाती है वह आप बना सकते हैं। चौक पूरने के बाद हम एक पाटा रखेंगे और पाटे के ऊपर लाल पीला वस्त्र रखेंगे। इसके बाद सबसे पहले हमें जवारे बोना है। इसके लिए मैं ये मिट्टी का पात्र उपयोग में ला रही हूँ। सबसे पहले हम मिट्टी के पात्र को शुद्ध करके उस पर स्वस्तिक चिन्ह बनाएंगे। स्वस्तिक चिन्ह बना लेने के बाद उसमें हम मिट्टी डालेंगे। ध्यान रखें मिट्टी साफ जगह से ली गई हो। इसके बाद हमें उसमें जवारे डालना है। जवारे एक रात पहले पानी में भिगोकर रख दें। जब बस वे फूल जाएं तब उनका उपयोग करें। इस प्रकार से जवारे बहुत ही हरे भरे अंकुरित होते हैं। इसके बाद ऊपर से थोड़ी मिट्टी डालेंगे और पानी का छिड़काव करेंगे। अब हम अपने जवारे के पात को थोड़ा और कुमकुम और हल्दी से टीका कर सजा देंगे। यह देखें, मेरा जवारे का पात्र तैयार हो गया है। अब हम इसे एक तरफ रख देंगे। अब हम अक्षत डालकर दुर्गा माँ जी की स्थापना करेंगे। दुर्गा माँ की स्थापना करने के बाद हमें सबसे पहले कलश स्थापना करना है। इसके लिए मैं यहाँ पर तांबे का पात्र ले रही हूँ जिस पर मैंने मौली बांधी हुई है। आप चाहें तो मिट्टी का पात्र भी ले सकती हैं। सबसे पहले हम इस पर स्वस्तिक का शुभ चिन्ह बनाएंगे। यह चिन्ह हम आगे और पीछे दोनों तरफ बनाएंगे। अब हम कलश की स्थापना या तो अपने जवारे के पात्र में रखकर कर सकते हैं या फिर माता जी के दाहिनी ओर हमें कलश स्थापना करनी है। मैं यहाँ पर जवारे के पात्र में न रखकर माता जी के दाहिनी ओर कलश की स्थापना कर रही हूँ ताकि मेरे जवारे अच्छे से खिलकर अंकुरित हो जाएं। कलश स्थापना के लिए सबसे पहले हमें अक्षत से अष्टदल कमल बनाना है। यहाँ पर मैं लाल चावल प्रयोग में ला रही हूँ। आप चाहें तो सफ़ेद या पीले चावल भी उपयोग में ला सकते हैं। अष्टदल कमल बना लेने के बाद हम अपना कलश कंठ तक पानी से भर लेंगे और उसे अष्टदल कमल पर स्थापित करेंगे। इसके बाद हमें उस शुद्ध जल में रोली, हल्दी, अक्षत, चावल डालना है। साथ ही हल्दी की गांठ, एक रुपये का सिक्का, सुपारी भी कलश में डालना है। इसके बाद हमें थोड़ी सी दूबा लेना है और प्रसाद स्वरूप में बताशा भी हमें अर्पित करना है। इसके बाद हम आम के पत्ते लेंगे। आम के पत्तों पर सबसे पहले कुमकुम का टीका करें, फिर हल्दी से टीका करेंगे। इस प्रकार सभी आम के पत्तों पर टीका कर लेंगे और उन्हें कलश में रख लेंगे। फिर बाद में एक प्लेट या दिया में हमें चावल लेना है। आप चाहे तो जौ भी ले सकते हैं।
यह लेकर कलश पात्र पर रखना है। इसके बाद एक नारियल लेंगे। उस नारियल को हमें लाल कपड़े में लपेटना है। अगर लाल कपड़ा आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ मौली भी लपेट सकते हैं। इस प्रकार हम नारियल को कलश पर रखेंगे। ध्यान रखें, नारियल का मुंह आपकी तरफ होना चाहिए। इसके बाद प्रथम पूज्य गणेश जी की हमें स्थापना करनी है। उनके बिना कोई भी पूजा पूरी नहीं होती है, तो हम गणेश जी की स्थापना करेंगे। इसके बाद हम नवग्रह बनाएंगे। नवग्रह में प्रतीकात्मक रूप में मैंने अक्षत लिए हैं और उन पर सुपारी रखी है और इस प्रकार हम अपने नवग्रह स्थापित करते हैं। सभी की स्थापना के बाद अब हम अपनी अखंड ज्योत को भी जलाएंगे। इसके बाद हमें चावल से अष्टदल कमल बनाना है। अष्टदल कमल बनाने के बाद हम उस पर अखंड ज्योत का दिया स्थापित करेंगे। अखंड ज्योत माता के बाईं ओर जलाई जाती है। इसके लिए मैंने अपनी अखंड ज्योत की बाती घर पर ही बनाई है और ये अखंड ज्योत का दिया तैयार किया है। अखंड ज्योत जलाने की पूरी विधि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। इसका वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। इस प्रकार हमारी स्थापना पूर्ण होती है, जिसमें मैंने जवारे, कलश, माताजी, गणेश जी, नवग्रह की स्थापना की है। अब हम अपनी पूजा शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गंगा जल से सभी को शुद्ध कर लेंगे। वैसे भी मैंने सभी को पहले से ही गंगा जल से शुद्ध करके ही स्थापित किया है। इसके बाद हमें सर्वप्रथम गणेश जी को टीका करना है। फिर हम दुर्गा माँ, कलश, जवारे और अखंड ज्योत को रोली कुमकुम लगाएंगे। साथ ही नवग्रह को भी रोली, हल्दी, अक्षत अर्पित करना है। इसके बाद गणेश जी को जनेऊ अर्पण करना है और बाकी सभी पर हम वस्त्र रूप में मौली अर्पित करेंगे। यह देखिए, मैं सबसे पहले माता जी को चुनरी उड़ा रही हूँ और हमारी माता जी बहुत ही सुंदर नजर आ रही हैं। इसके बाद कलश नवग्रह पर मौली अर्पित कर रहे हैं और हम इसके बाद सभी पर इत्र अर्पित करेंगे और फिर पुष्प अर्पित करेंगे। यहाँ पर मैं माता जी को माला और उनका प्रिय पुष्प अर्पित कर रही हूँ। मेरे पास ये गुलाबी रंग का है, आपको लाल रंग का मिले तो वह सबसे अच्छा होता है। इस प्रकार कलश, गणेश जी, अखंड ज्योत, नवग्रह सभी को हम पुष्प अर्पित करेंगे और आखिर में प्रसाद चढ़ाएंगे। भोग में आप अपने घर में बना भोग चढ़ा सकते हैं, साथ में पंचमेवे, बताशे फल भी अर्पित करें। उसके बाद हमें माता रानी को सुहाग का सामान अर्पित करना है। सभी की पूजा के बाद अब हम हवन कुंड रखेंगे और हवन करेंगे। मैं यहाँ पर मिट्टी का पात्र ले रही हूँ जिसमें हम हवन करेंगे। साथ ही मैंने यज्ञ की लकड़ी और कंडे भी लिए हैं। अग्नि प्रज्वलित करके हवन कुंड की विधिवत पूजा करने के बाद हम उसमें आहुतियाँ डालेंगे।
इसके पश्चात हमें दुर्गा चालीसा का पाठ करना है। पाठ करने से पहले हमें किताब की विधिवत रोली, हल्दी, अक्षत पुष्प से पूजा करनी है और फिर दुर्गा चालीसा का पाठ करना है। इसके बाद हम आरती करेंगे। यह देखिए, मैंने आरती का दिया जला लिया है। दिए की भी हम विधिवत रोली, कुमकुम से पूजा कर पुष्प अर्पित कर अपनी आरती को संपन्न करेंगे। आरती हमें गणेश जी और दुर्गा माता जी की दोनों की करनी है। आरती करने के पश्चात हमें क्षमा प्रार्थना करनी है कि जो भी भूल चूक हमसे पूजा करने के दौरान हुई है उसके लिए हमें क्षमा करें। तो दोस्तों, इस प्रकार हमारी नवरात्र के पहले दिन की पूजा संपन्न होती है। आप सभी को मेरा यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, सभी का वीडियो पूरा पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।